Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू अंडे का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इसको जो है हम बहुत ही झटपट बना के तैयार करेंगे और खाने में ये बहुत ज़्यादा मज़े के लगते हैं। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैंने ले ली है दो प्याज। इनको जो है मैंने अच्छे से छील लिया है। अब मैं दोनों प्याज़ों को एक में से दो कर लूँगी। अब देखिए, मैंने दो प्याज़ों के यहाँ पर जो है चार पीस कर लिए हैं, एक में से हाफ हाफ कर ली हैं। अब मैं ले लिया है एक कद्दूकस। कद्दूकस की जो ये प्लेन वाली साइड होती है, जिससे हम आलू भी कट करते हैं, उससे ही मैं इसको कट कर लूँगी प्याज को। और अगर आप इसको नाइफ से अच्छे से कट कर सकते हैं तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसको कद्दूकस से ही करूँगी। तो देखिए, यहाँ पर ये इस तरीके से कट हो जाती हैं बारीक बारीक। अब सारे प्याज़ों को जो है मैंने अच्छे से कट कर लिया है और इसको जो है कुछ देर के लिए रख दूँगी। और यहाँ पर देखिए, मैंने एक बाउल ले लिया है, ये आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसकी जगह कोई और बर्तन भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ कद्दूकस किए हुए आलू। तो यहाँ पर जो है मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, उनको अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस करके मैंने इसको अच्छे से पानी में वॉश करके सारा इसका स्टार्च निकाल लिया है और इसको कुछ देर जो है छन्नी में रख दिया है ताकि इसका सारा पानी जो है निकल जाए और इनको सुखा लिया है अच्छे से। साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जो मैंने प्याज कट करी थी वो, तो सारे प्याज को जो है एक साथ इसमें ऐड कर देना है। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक अंडा। तो ये जो हम नाश्ता बना रहे हैं इससे जो है इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अंडे से, तो और इससे बाइंडिंग भी बहुत अच्छी हो जाएगी, इसलिए मैं इसमें अंडा ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पर जो है मैं एक अंडा यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा करना है तो आप इसमें दो या तीन भी ऐड कर सकते हैं, या अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी बढ़ानी है नाश्ते की तो आप इसमें और ज़्यादा भी डाल सकते हैं। साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ज़ीरे की और लहसुन की और सूखी लाल मिर्चों की चटनी। तो इसको जो है मैंने अच्छे से पेस्ट बना लिया है इसका अच्छे से। आप चाहें तो इसमें सूखी लाल मिर्ची का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच मैं इसमें ज़ीरा डाल रही हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर देना है, जितना आपको खाना पसंद हो उसके हिसाब से। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच इसमें नमक ऐड करा है। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चमची मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चौथाई मतलब गरम मसाला। तो इससे जो है गरम मसाले से टेस्ट इसमें अच्छा आएगा। फिर साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कसूरी मेथी। एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी ऐड करी है, इससे भी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और टेस्ट। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी धनिया। तो मैंने यहाँ पर जो है कुछ धनिया को बारीक बारीक कट कर लिया है। और बाइंडिंग के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बेसन। तो यहाँ पर जो है मैं दो चम्मच इसमें बेसन ऐड करूँगी। अब मैंने इसमें सारी चीज़ें जो है ऐड कर दी हैं। मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इनमें जो है कुछ और इसमें अगर आपको लगे इस बेसन की क्वांटिटी कम है तो आप इसमें और बेसन मिक्स कर सकते हैं। और साथ में ही अंडे को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो सब चीज़ों को इसमें मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि यहाँ पर थोड़ा सा आलू पानी छोड़ रहे हैं तो आप इसमें साथ में कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं, या अगर आपको ज़्यादा पतले लग रहे हैं तो, लेकिन ये बहुत अच्छे से पकौड़ी बन जाएगी, बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, इसलिए मैं इसको ऐसे ही मिक्स कर रही हूँ।
अब मैं आपको बताती हूँ इसको किस तरीके से बनाना है। आप चाहें तो इसको कोई और सी शेप भी दे सकते हैं, बॉल की या किसी और चीज़ की। लेकिन मैं यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ये बैटर ले रही हूँ और इसको अच्छे से हाथ में जो है फैला लूँगी। और यहाँ पर देखिए मैंने तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है ये। यहाँ पर जो है मैं मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ कर रही हूँ। साथ में तेल को जो है मीडियम आँच पे ही रखना है या लो आँच पे रख दें। ज़्यादा तेज़ आँच पे ना करें, वरना ये अंदर से कच्ची हो जाएँगी और सिकेंगी नहीं अच्छे से। फिर थोड़ा थोड़ा सा अमाउंट लेना है हाथ पर, उसको अच्छे से फैला लेना है और तेल में ऐसे ही छोड़ते जाना है, बहुत आसानी से ये बन जाएँगी। और यहाँ पर जो है आपको एक बात का ध्यान रखना है, पकौड़ी जो है ज़्यादा मोटी ना हो, थोड़ी सी पतली पतली बनाएँ, उससे जो है ये क्रिस्पी बनेगी, खस्ता बनेगी। अगर आप ज़्यादा मोटी बना देंगे तो अंदर से नहीं पक पाएगी और अच्छे से नहीं बन पाएगी वो और खाने में भी अच्छी नहीं लगेगी। और तेल को जो है लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखें, ज़्यादा तेज़ ना करें आँच को, क्योंकि इससे जो है कलर तेज़ जल्दी चेंज हो जाएगा और पकौड़ी अंदर से नहीं सिक पाएँगी। यहाँ पर देखिए छः से सात मैंने यहाँ पर अच्छे से पकौड़ी रख दी हैं और इनको जो है एक साथ फ्राई कर लूँगी। एक बार में ही काफ़ी सारी बन के तैयार हो जाती हैं। फिर देखिए मैंने एक चम्मच ले लिया है, अब ये एक साइड से होती जा रही हैं तो मैं इनको दूसरी साइड पलटती जा रही हूँ ताकि ये दूसरे साइड से भी अच्छे से सिक जाएँ। और देखिए मैंने इसको जो है लो टू मीडियम फ्लेम पे कर रखा है तो ये बहुत जल्दी नहीं सिक रही है। तकरीबन इनको पूरा बनने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगता है। अगर आप इसको हल्की आँच में बनाएँगे और तेज़ आँच में बनाएँगे तो ये एक से दो मिनट में बहुत अच्छे से बन जाएँगी, लेकिन अंदर से बहुत कच्ची निकलेंगी, इसलिए इसको ऐसे ही पकाएँ। ये देखिए सारे जो है मैंने पकौड़े अच्छे से टर्न कर दी हैं और दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक गई हैं। और यहाँ पर जो है पकौड़ियों का कलर आपको लाइट ब्राउन ही रखना है, ज़्यादा तेज़ नहीं करना पकौड़ियों को। फिर देखिए ये बहुत अच्छे से सिक चुकी हैं। अब मैं इनको जो है सारे पकौड़ियों को एक एक करके निकाल लूँगी। आप चाहें तो जो पकौड़ी निकालने का स्टेनर आता है उससे निकाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसको जाली वाले चम्मच से ही निकाल लूँगी। सारा ऑयल इसका अच्छे से स्क्वीज़ कर लेना है और इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। तो ज़्यादा टिश्यू पेपर वगैरह ना बिछाएँ इस पर, क्योंकि टिश्यू पेपर बिछाने से जो है ये बहुत ज़्यादा नरम हो जाएँगी। तो इसको ऐसे ही प्लेट में निकाल लें, इससे जो है खस्ता रहेंगी। तो लीजिए हमारे सारे पकौड़े जो है बन के रेडी हो चुकी हैं, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती हैं। और अगर आपको इसको हेल्दी वे में बनाना है तो आप इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं एक से दो चम्मच ऑयल में। तो यहाँ पर देखिए कितने ज़्यादा ये क्रिस्पी बनी है और अंदर से बहुत ज़्यादा मज़े की और जूसी बन के तैयार हुई है ये। तो आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार ये Recipe ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे कमेंट में बताएँ आपको ये कैसे लगी। और एक बार इस Recipe को अपने घर में बनाकर ट्राई ज़रूर करें। इसको आप चाय के साथ, चटनी के साथ, सॉस के साथ इंजॉय कर सकते हैं बनाकर और बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है सबको ये Recipe. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू tasty recipes के साथ। Thanks for watching this video.